शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। नागपुर शहर की बात करें तो आज नागपुर की तस्वीर जरूर कुछ बदली हुई है, लेकिन यदि यातायात की बात करें तो लोग आज भी सिग्नल तोड़कर आगे निकलते हैं। ऐसे में दुर्घटना होना भी स्वाभाविक है। यातायात के नियमों का पालन करें और दुर्घटना की रोकथाम करें, अन्यथा यातायात विभाग कार्रवाई करेगी। ऐसी जानकारी बातचीत के दौरान यातायात के डीसीपी विक्रम साली इन्होंने दी है।
पूरे विश्व को झकझोर के रख देने वाला corona वायरस अब भारत में भी उसने दस्तक दी है। जब से भारत में corona वायरस ने दस्तक दी है, तब से लेकर अब तक के भारत भारत के राज्यों में, राज्यों के शहरों में कई मौतें हो चुकी है। नागपुर शहर में भी तेजी से मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है और corona पॉजिटिव का भी आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में केंद्र और राज्य सरकार ने राज्यों को यह निर्देश दिया है कि वे हर शहर में यातायात को लेके शिथिलता प्रदान करें एवं सुचारू ढंग से पूरे कामकाज हो, इसीलिए शिथिलता प्रदान की गई। लेकिन अफसोस कि जैसे ही शिथिलता प्रदान की गई, लोग सड़कों पर इस तरह वाहन चला रहे हैं मानो जैसे वे किसी रेसिंग में उतरे हो और उन्हें पहला नंबर जो पाना है। तेज रफ्तार के साथ वाहन चलाना मानो इनकी फितरत सी हो चुकी है। न खुद का डर न औरों की चिंता ये वाहन चालकों को नहीं है। ऐसे में शहर के कुछ सिग्नल्स भी पूरी तरह से बंद है, तो वहीं कुछ शहर के परिसर में चौक में सिग्नल शुरू है। इस ओर यातायात विभाग ने ध्यान देना बेहद जरूरी है। सबसे मजे की बात तो यह है कि सिग्नल शुरू होते ही ग्रीन सिग्नल लगने पर निकलना होता है, मगर अफसोस कि रेड सिग्नल पे लोग निकलते हैं और ग्रीन सिग्नल में लोग वहीं के वहीं खड़े होते हैं, जिससे लोग एक दूसरे का मुंह ताकते रहते हैं कि सबसे पहले कौन जाएगा और इसी का गैर फायदा उठाते हुए कुछ शरारती उपद्रव तत्व जो वाहन चलाने में जिन्हें महारत है ऐसे वे समझते हैं, वे बिना हिचकिचाए रेड सिग्नल लगते ही फर्राटे से गाड़ी निकाल के आगे बढ़ते हैं। एक प्रकार का यातायात का वे पूरी तरह से उल्लंघन कर रहे हैं, जिससे एक्सीडेंट के आंकड़ों में तेजी से बढ़ोतरी भी हो रही है। इसकी रोकथाम करने के लिए यातायात विभाग के डीसीपी द्वारा कई नियम दिए गए हैं, लेकिन नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं। शहर में लॉकडाउन शिथिलता होते ही लोगों की बड़ी संख्या, वाहन चलाने वालों की बड़ी संख्या सड़कों पर दिखती है। अब ऐसे वाहन चलाने वाले और सिग्नल तोड़ने वालों की अब खैर नहीं, उनके ऊपर में शामत आने वाली है, क्योंकि वाहतुक विभाग के पुलिस अधिकारी नियम तोड़ने वालों पर सख्त कार्रवाई करते हुए दिखाई देंगे। नागपुर शहर ये बेहतरीन और अच्छा शहर है। इस शहर को सुंदर स्वच्छ के साथ साथ दुर्घटना से यदि रोकना हो तो शहर के जनता ने यातायात का पालन करना बेहद जरूरी है। यातायात पुलिस को सहयोग करना वो भी बेहद ज़रूरी है। कुछ इस तरह की बातचीत INBCN से एक खास मुलाकात के दौरान नागपुर के यातायात डीसीपी विक्रम साड़ी इन्होंने की है। आइए देखते हैं उनसे की गई ये बातचीत। ढाई महीने के बाद क्यों ना हो, आखिरकार लॉकडाउन खुल गया। राज्य सरकार की जो गाइडलाइंस थी उसके ऊपर में अमल करते हुए लोग नजर आए, मगर जहां यातायात की बात थी बड़े पैमाने पे आज लोग सड़कों पे निकले हैं, मानो जैसे उन्होंने कुछ जंग जीत ली हो। इसी के चलते कुछ ऐसी दुर्घटना भी होने के आसार थे और ये जो लोग है नागपुर शहर का जो ट्रैफिक है इसे कंट्रोल करना एक टेढ़ी खीर साबित होता है, ऐसे कहा जाता है। इस समय में हमारे साथ में यातायात के डीसीपी विक्रम साई जी, उनसे जानना चाहेंगे। साई साहब, ये बताइए कि जिस तरह से ये यातायात जो चल रही है इसको कैसा कंट्रोल करना चाहोगे आप, क्योंकि लोगों को एक आदत लग गई है, क्योंकि सुनसान सड़कों पर चलना उन्हें आता था, मगर अब फिर से एक बार लोग पुराने अपने इसमें कलवर में लौट आए हैं, ऐसे में क्या कहना चाहोगे?
अ, हमारे जो अभी लॉकडाउन था उसमें वाहतूक विभाग ने सबसे ज़्यादा कार्रवाई की है। ये जो सीओसी के सीसीटीवी कैमरा है, लगभग 3600 कैमरास है, उसके ऊपर से हमने बहुत सारी चालान की है। तो टोटल हमने लॉकडाउन के पीरियड में थ्री सी आर से भी ज़्यादा चालान किया है, जो स्टेट में सबसे ज़्यादा है। और अभी जो लॉकडाउन का थोड़ा शिथिलता है तो उसमें भी हमने जो पहले ट्रैफिक विभाग का काम था उसी प्रकार अभी भी रहेगा, बल्कि और कड़ी से कड़ी हम कार्रवाई करेंगे, क्योंकि लॉकडाउन ख़त्म हो गया है लेकिन गवर्नमेंट का ये है कि सोशल डिस्टेंस रहना चाहिए। दुकानें भी अ, बिल्कुल सभी शुरू नहीं हुई, वो जो अल्टरनेट डेज है तो ट्रैफिक में भी हमें और थोड़ी सुधारना ला के हम मैक्सिमम चालान करने वाले हैं, ताकि लोग, मुझे लगता है कि काम के सिवाय घर के बाहर न निकले।
अ, सर, नागपुर के ट्रैफिक के बारे में क्या कहना चाहोगे? ये तो लॉकडाउन के लिए लोगों के बारे में हो गया, लेकिन नागपुर में जिस प्रकार से, क्या आपको लगता है कि हर चौराहों पे सिग्नल शुरू है या पुलिस की जो संख्या है वो प-, बहुत ज़्यादा है, कम है, या पुलिस बराबर, आ, आ, इस यातायात को कंट्रोल करने में सक्षम हो रही है, नहीं हो रही है?
नहीं, अभी जो स्थिति है ट्रैफिक की तो हमारा भी स्टाफ बहुत सारे कंटेनमेंट जोन है, अ, जो corona का ये जो बीमारी है इसके वजह जो क्वारंटाइन सेंटर है वहाँ भी बंदोबस्त लगा है। हमें भी थोड़ी मैन पावर की कमतरता है, तभी भी हमारे पूरे जो ऑफिसर है, कर्मचारी है, सारे रोड पे है। और भी जैसे ही कंटेनमेंट जोन कम हो जाएंगे तो हमें और स्टाफ बढ़ेगा और हम पहले जैसे ही जो ट्रैफिक की, अ, नागपुर का ट्रैफिक था वैसे ही हम कार्रवाई करेंगे और वैसा ही वो शुरू हो जाएगा।
तो बिल्कुल आप थे डीसीपी विक्रम साई, जिन्होंने बखूबी और बेबाक के साथ बात करते हुए यातायात का पालन करना कितना जरूरी है इसके बारे में उन्होंने बताया। जो यातायात का पालन नहीं करेगा, जो उल्लंघन करेगा, यकीनन उसके ऊपर में सख्त कार्रवाई की जाएगी। नागपुर के डीसीपी ऑफिस से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.